Hello friends, welcome to my channel. आज का जो टॉपिक है उसमें मैं आप लोग को लेकर आया हूँ preposition. फ्रेंड्स, preposition में हम पढ़ने वाले हैं, लेकिन आपका यूज है वो है आपका use of immediate right to. Immediate right to का मतलब होता है बगल में दाईं ओर। क्या होता है immediate right to का मतलब? बगल में दाईं ओर। तो चलिए इसका कुछ पॉइंट्स है वो हम देख लेते हैं। इसका रूल्स है, तो इसका रूल्स है, इसका प्रयोग हम लोग बगल में हो लेकिन दाईं ओर हो तो हम इसका प्रयोग हम लोग immediate right to के लिए करते हैं। क्या बोल रहा है, इसका प्रयोग हम लोग किसी के बगल में आप हैं लेकिन आप दाईं ओर हैं, आप जैसे में हम खड़े हैं, ठीक। सपोज कीजिए आप ही पे हम एग्जांपल लेते हैं, आप खड़े हैं, आपके फ्रेंड्स खड़े होंगे आपके बगल में, हो तो आपको बगल में तो खड़ा है लेकिन आपको बगल में लेफ्ट साइड नहीं खड़ा होना चाहिए, राइट साइड मतलब दाईं ओर खड़ा होना चाहिए। तब उसमें आप ट्रांसलेशन बनाने के लिए दे देगा, तब आप उसमें immediate right to का यूज कीजिए। जैसे सपोज कीजिए हम भी अपना पे एग्जाम्पल लेते हैं, हम इस साइड का खड़ा है, ठीक है, और मेरे बगल में कोई और मेरी दोस्त खड़ी होती है, फिर कोई सिस्टर मतलब जो भी हो वो खड़ी होती है मेरे बगल में, तो वो खड़ी है लेकिन किस साइड खड़ी है? राइट साइड। मेरा यही है राइट हैंड, सॉरी फ्रेंड्स ये है राइट हैंड, तो मेरा इधर खड़ी रहती, तब उसमें किसका यूज होता? इसमें आपका immediate right to का यूज होता, मतलब बगल में दाईं ओर का यूज होता। तो चलिए देख लेते हैं इसमें कुछ एग्जाम्पल। इसका एग्जाम्पल है रानी अंशु, रानी अंशु के बगल में दाईं ओर बैठी है। क्या बोल रहा है यहाँ पे? रानी है जो अंशु के बगल में दाईं ओर बैठी है। रानी एक गर्ल्स है, अंशु भी एक गर्ल्स है। जो रानी है ना, रानी गर्ल्स, वो अंशु के बगल में बैठी है लेकिन दाईं ओर बैठी है। तो इसका सेंटेंस आपका बनेगा, वो बनेगा रानी is sitting, बैठना की मीनिंग यही होता है सिटिंग। Rani is sitting. फिर देखिए आपका अगला एग्जाम्पल है सोनाली सूरज के बगल में दाईं ओर बैठी है। क्या बोल रहा है? सोनाली है जो सूरज के बगल में दाईं ओर बैठी है। सोना सूरज एक लड़का है, ठीक है, उसके बगल में सोनाली बैठी हुई तो है लेकिन उसके बगल में बैठी है लेकिन दाईं ओर बैठी है, मतलब राइट साइड बैठी है। तो इसमें हम किसका यूज करेंगे? immediate immediate right to का यूज करेंगे, क्योंकि यहाँ पे बगल में दाईं ओर आ गया है, तो हम यहाँ पे आ गया है बगल में दाईं ओर, तो हम यहाँ पे किसका यूज कर देंगे? immediate right to का। तो देखिए इसका सेंटेंस बनेगा, वो बनेगा Sonali is sitting. Friends बैठना का मीनिंग यही होता है, immediate right to Suraj. Sonali is sitting immediate right to Suraj. फिर देखिए आपका अगला एग्जाम्पल है, खुशबू नेहा के बगल में दाईं ओर बैठी है। क्या बोल रहा है? खुशबू नेहा के बगल में दाईं ओर बैठी है। खुशबू खुशबू है जो नेहा के बगल में दाईं ओर बैठी है, खुशबू एक गर्ल्स है, उसके बगल में खुशबू है गर्ल्स है, उसके बगल में नेहा बैठी है, लेकिन दाईं ओर बगल में दाईं ओर बैठी है। तो इसमें हम किसका यूज कर देंगे? immediate right to का यूज कर देंगे, क्योंकि यहाँ पे बगल में दाईं ओर आ गया है। तो इसका आपका सेंटेंस बनेगा, वो बनेगा Khushboo is sitting immediate right to. Friends तो जगह नहीं, इसी वजह से हम यहाँ पे लिख देते हैं नेहा। मैं साइड हो जाती हूँ, आप लोग एक बार समझ लीजिए और स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो thanks दोस्तों, बस आज का वीडियो में इतना ही। आप मिलेंगे अगले वीडियो में। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो कीजिएगा लाइक एंड मेरे चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब।